Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। यस्टरडे वीडियो में मैं खुद आपको बोला था दोस्तों, हमारा जो Bank Nifty है, Bank Nifty प्लस लेवल पे है। प्लस लेवल पे कभी भी बाइंग नहीं हो सकता। मार्केट कल का अनफेयर था और उसके हिसाब से मार्केट आज की डेट में, कल के वीडियो में बताया, आज की डेट में अगर गैप अप भी ओपन करता है तो फॉल ही करेगा, गैप डाउन भी ओपन करता है तो फॉल ही करेगा। फॉल करने के पीछे रीजन रहेगा मार्केट का ओपनिंग लेवल। मार्केट का ओपनिंग लेवल कभी भी हमारे लिए ब्रेकआउट के जैसा काम करता है। अगर मार्केट का ओपनिंग लेवल अगर ब्रेक कर रहा है तो मार्केट में फॉल आएगा अपने ब्रेकआउट लेवल्स तक। अगर मार्केट में वही ओपनिंग लेवल तक जाने के लिए अपने ब्रेकडाउन और ब्रेकआउट लेवल का सपोर्ट लेता है तो वहां पे बनेगा हमारा बाइंग प्रेशर। अभी आप देखो अपना ऊपर का ब्रेकडाउन लेवल, नीचे का ब्रेकआउट के लेवल के सपोर्ट के इन बिटवीन ही ट्रेड करा, जिधर मैं आप लोगों को आज साढ़े नौ बजे ट्रेड नहीं दिया, आज मैं दिया था ग्यारह बजे दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हो ग्यारह बजे मैं ट्रेड दिया था दोस्तों, अप्रोक्स 11:37 के इन बिटवीन बोला था thirty three nine thirty three thousand nine hundred का सीई एंट्री ले लो सात जुलाई का, जो आउट ऑफ द मनी है 425 पहला टारगेट होगा, 442 सेकंड टारगेट होगा। अभी इमीडिएट टारगेट अचीव होने के बाद हमारे पेड मेंबर्स ने सभी लोगों ने स्क्रीनशॉट भेजा दिया। उसके बाद हमारा पहला और दूसरा टारगेट एक ही बार अचीव हो गए, इमीडिएट रैली आ गई। इमीडिएट रैली आने का रीजन है अपना ओपनिंग लेवल तक सपोर्ट लेके ये ऊपर जाना। अभी उसके बाद मैं अब कई लोगों ने स्क्रीनशॉट भेजा दिया है, इंट्राडे टिप का भी स्क्रीनशॉट भेजा दिया है सभी लोगों ने, एंड उसके बाद मैं अपडेट किया था दोस्तों। मैं पेड सर्विस देता हूं, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो डीएम करिए। अभी ये वाला भेजा दिया एंड सब कुछ स्क्रीनशॉट भेजाने के बाद आज हो गया ट्रेड खत्म। अभी क्या होगा, अभी कल के मार्केट में हम लोगों को बाइंग होगा। ये मैं आज का मार्केट देख के ही बोल रहा हूँ, उसके पीछे रीजन क्या है? रीजन एक ही है दोस्तों, कभी भी हमारे एमएसीडी में, अच्छे से याद रखो, कभी भी हमारे एमएसीडी में माइनस लेवल पे सेलिंग हो नहीं सकती। अगर माइनस लेवल पे सेलिंग हो रही है, इसका मतलब है Bank Nifty के लेवल को और प्रीमियम को घटाया जा रहा है, जानबूझ के मार्केट में पब्लिक को सेलिंग देते हुए डराया जा रहा है। अगर माइनस में इम्प्रॉपर अनफेयर मार्केट मार्केट चला तो भी हम लोगों को बाइंग पे ही ठहरना है, क्योंकि माइनस लेवल पे कभी भी सेलिंग नहीं होता। ग्लोबल मार्केट इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट फॉल होगा तो तभी फॉल होगा, माइनस लेवल पे तब तक फॉल नहीं होगा। अभी मिड ऑफ कंसोलिडेशन चल रहा था, रैली, इस रैली में प्रॉफिट बुकिंग दिया, जितना रैली दिया उतना ब्रेकआउट तक रिवर्सल ट्रेंड, उसका फिर से वही ट्रेंड का ब्रेकडाउन लेवल तक हमारा इंडेक्स गया है एंड कल के लेवल तक के ब्रेकडाउन तक भी हमें मार्केट में रैली देखने को मिलेगा Bank Nifty का।
तो उसके बेसिस पे पहले तो देखो एमएसीडी बोल रहा है पॉजिटिव, आरएसआई बोल रहा है पॉजिटिव। अभी मैं यहाँ पे हुलमा निकाल देता हूँ, हुलमा इंडिकेट नहीं कर रहा है, जो हमें हेल्प करेगा हम लोग उसकी मदद लेंगे। तो हमारा मैट्रिक्स सीरीज भी बोल रहा है पॉजिटिव, हर तरीके से मार्केट पॉजिटिव है। कल मार्केट गैप अप भी ओपन करेगा पॉजिटिव जाएगा, गैप डाउन भी ओपन करेगा पॉजिटिव जाएगा, न्यूट्रल भी ओपन करेगा मार्केट पॉजिटिव जाएगा। अभी पॉजिटिव जाएगा मैं इतना हिम्मत से इसीलिए बोल रहा हूँ कि इसके breakdown level and breakout level कई दूर तक है एंड वन डे के हिसाब से मार्केट टोटली पॉजिटिव है। जितना रिकवर करना था उतना रिकवर किया एंड उसके बाद इमीडिएट रैली। अपना प्रीवियस ब्रेकआउट जो आज हम लोग काम कर रहे थे एंड अपना आज का ब्रेकडाउन जो ऑलरेडी बन चुका है, ट्रेंड बन के ही नीचे आया है। आज का खुद का ब्रेकआउट जो आज के डेट पे बना हुआ है यहाँ पे, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे mid of resistance resting period बन रहा है। इसका मतलब कल का मार्केट अगर गलती से भी फॉल कर रहा है तो इसमें रेस्टिंग लेके रैली देगा। अभी आज के हिसाब से कल का ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है, यानी ट्रेंड हमारा जो भी चेंज होगा हमारा इस लेवल ब्रेक करने के बाद होगा 33,720। कल ओपनिंग हमें बोलेगा कि ब्रेकआउट के नीचे जाएगा या ब्रेकआउट के ऊपर जाएगा। अगर ब्रेकआउट अगर ओपनिंग ऊपर लेवल्स पे हो रही है तो दोस्तों लिख के ले लो, सीई जाने के बाद कल एक्सपायरी के इफेक्ट पे मार्केट नीचे गिरेगा। अगर कल मार्केट नीचे से ही ओपन हो रहा है तो इस रेस्टिंग पीरियड में रेस्ट करके ऊपर करेगा। दोस्तों आज मैं जो आपको अभी वीडियो में एनालिसिस दे रहा हूँ, इसी वीडियो के बेसिस पे मैं कल आपको टेलीग्राम में ट्रेड देने वाला हूँ। तो अगर आपने अभी तक telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके लिंक को क्लिक करिए और ज्वाइन करिए। और मैं रेगुलर इंट्राडे टिप प्रोवाइड करता हूं अपने telegram channel में।